आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे ravi pujari की। ये बोल रहा है कि कर्नाटक से इसको मुंबई ना भेजो। हम ravi pujari के बारे में जानेंगे। आपको पता ही gangster है ये, और देखेंगे इसकी कहानी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, रात आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूँ। तो दोस्तों, ravi pujari की बात करें जिसको भारत लाया गया था फरवरी में। क्वेश्चन किया जा रहा था, अभी कर्नाटक पुलिस कर रही थी, लेकिन भैया क्राइम तो उसने मुंबई में किया। तो Mumbai Police बोल रही है दर्जनों, इस पर सौ से ज्यादा केसेस, बहुत केसेस दर्ज हैं। और Mumbai Police ये कह रही है कि अब आप हमको सौंपिए, लेकिन पुजारी जो हैं वो कह रहे हैं नहीं ऐसा मत करो, बहुत सारे केसेस हैं, एक्टर्स, पॉलिटिशियंस, एक्सटॉर्शन का मेन बहुत सारे मामले एक्सटॉर्शन के दर्ज हैं। दोस्तों, हम ravi pujari के बारे में सबसे पहले तो जानते हैं, मैं इसको उसकी कहानी बताता हूं। ये जो जुर्म की दुनिया है शुरू कैसे की, बट इससे पहले सबसे पहले मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो। ग्यारह हजार तीन सौ सब्सक्राइबर हैं, यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी और अपडेट्स भी मिलती है। ये मेरा ऑफिशियल चैनल है। तो ravi pujari के बारे में पहले समझो ये है कौन। ये है gangster. देखो, मैं एक रिपोर्ट देख रहा था तो उसमें क्या है कि बहुत सारे gangster जो हैं बड़े खतरनाक होते हैं, जैसे दाऊद इब्राहिम। दाऊद इब्राहिम के बारे में मैंने पूरा बताया है, ठीक है, क्राइम्स ऑफ दाऊद इब्राहिम। हुसैन जैदी की किताबें पढ़िएगा, उन्होंने मुंबई के अंडरवर्ल्ड को बहुत अच्छे से अपनी किताबों में उतारा है, बहुत बढ़िया तरीके से। तो दाऊद इब्राहिम के बारे में मैंने बताया है, तो वो बड़ा खतरनाक, छोटा राजन हो गया। ravi pujari के बारे में यह बोला जाता था कि ये बड़बोला है। इनफैक्ट पुलिस ने भी यही बोला कि ये बहुत बड़बोला, ये बोलता ज्यादा है, करता ज्यादा नहीं है, दूसरों का क्रेडिट लेता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि खतरनाक नहीं है। लेकिन हां, फिल्मों का शौकीन, मीडिया का शौकीन, ये ravi pujari के बारे में बोला जाता है। ऐसी रिपोर्ट में बातें हैं। अब दोस्तों, ravi pujari कर्नाटक में ही, कर्नाटक से ही आता है। मैंगलोर में इसका जन्म हुआ, मैंगलोर से आता है, फिर ये मुंबई चला गया। मुंबई आया नाइनटीन एटीज़ में। नाइनटीन एटीज़ में आपको पता ही है कि ये अंडरवर्ल्ड उस समय जो है, अंडरवर्ल्ड उस समय उभर रहा था। और इधर करीम लाला के गैंग, और फिर बाद में दाऊद इब्राहिम पहले आ, मतलब गैंग में ही काम करता था, ठीक है, और उसके बाद फिर उसने अपना अलग गैंग बना लिया। खैर वो एक अलग, वो देखिएगा पूरी मैंने वो कहानी बताई है, आपको पता है ना, दाऊद इब्राहिम के पिताजी जो थे वो Mumbai Police के बड़े ईमानदार कांस्टेबल थे, Mumbai Police में काम करते थे, मुंबई से ही तो आता ना दाऊद इब्राहिम। तो ravi pujari जो है वो मुंबई आया, फिर वहां पे चाय की दुकान में काम करता था। अब जहां पे काम करता था वहां पे लोग आते थे, नाइनटीन एटीज़ का जमाना, छोटे मोटे गैंगस्टर्स आते थे, और उसके बाद वहां पे इसकी दोस्ती हुई। धीमे धीमे वक्त आगे बढ़ा, एक रोहित वर्मा करके gangster था, उससे इसकी दोस्ती हो गई, थोड़ा बड़ा था। तो अब क्या हुआ कि उस समय तो पहले तो छोटा राजन और दाऊद इब्राहिम साथ में काम करते थे, बाद में दोनों का गैंग अलग हो गया। दाऊद इब्राहिम का गैंग अलग हो गया, छोटा राजन का गैंग अलग हो गया।
तो धीमे धीमे करके इसने अपनी पैठ बनाई और फिर इसने छोटा राजन का गैंग ज्वाइन किया, लेकिन बाद में इसने छोटा राजन का गैंग भी छोड़ दिया और फिर इसने अपना ही गैंग बना लिया ravi pujari ने। नाइनटीन नाइंटीज़ की बात है, क्योंकि आपको पता है जब मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे तो सब दाऊद इब्राहिम, छोटा राजन सब बाहर भाग गए, अबू सलेम सब, खैर वो तो वो सब बाहर ही भाग गए। तो बाद में उनको लेके दाऊद इब्राहिम को तो खैर अभी इंडिया का मोस्ट वांटेड है वो, अभी भी उसको नहीं लाया जा सका है। तो ravi pujari जो है वो क्या करता था, बेसिकली एक्सटॉर्शन करता था। ये धमकाता था कि आप हमको पैसा दो, ये बोलता था कि आप हमको पैसा दो, बड़े बड़े एक्टर्स, फिल्म प्रोड्यूसर सबसे, इवन पॉलिटिशियन से भी, कि आप पैसा दो हम आपको प्रोटेक्शन देंगे। ऐसा ही तो होता था, नहीं पैसा दोगे तो मार देंगे। अब दोस्तों क्या है, कई बार गोली भी इसने चलवाई है, ऐसा नहीं है। देखिए अपनी लोग जान बचाने के लिए पैसा दे ही देते हैं, इतने बड़े gangster का अगर फोन आ रहा है तो आप देंगे ही पैसा। इसमें एक खेल और होता था, कुछ पुलिस वालों ने यह बोला है कि बड़े ऑफिसर्स जो हैं ये क्रेडिट भी लेता था। जैसे मान लो कि अगर कहीं पे भी आ, गोली चली, मान लो कि दाऊद गैंग ने गोली चलाई, क्योंकि भैया देखो ये बाहर से ही एक्टिव है, लेकिन अंडरवर्ल्ड अभी भी मुंबई से पूरी तरीके से गया नहीं है। और उस समय तो बिल्कुल बहुत पकड़ थी अंडरवर्ल्ड की, पुलिस वाले भी, बड़े बड़े पुलिस वाले भी इसमें शामिल थे। कितनी ऐसी कहानियां हैं। तो हुआ क्या कि यहां पे हम देखते हैं रवि, जैसे किसी गैंग ने भी गोली चलाई, ravi pujari बोलता था, मीडिया में बोलता था, कहलवा देता था मैंने किया है। अब इससे दो चीजें होती थी, एक तो क्रेडिट ले गया, दूसरी चीज लोगों में डर के अरे बाप रे इसने तो गोली चलवा दी बड़े बड़े लोगों पे। तीसरी चीज पब्लिसिटी मिलती थी। इसी का ही इसने बहुत अच्छे से यूज किया, लोग इसको पैसा भी देते थे। लेकिन बाद में पुलिस ने बोला कि देखिए देखिए बाद में ravi pujari जो है वो बाहर बाहर से बाहर चला गया। मैंने बताया ना बॉम्ब ब्लास्ट के बाद सब चले गए बाहर। अंडरवर्ल्ड पे जब Mumbai Police ने टेक ऑन किया, जब Mumbai Police अपनी पे आई तो उसके बाद इन gangster को भागना ही पड़ा। तो ravi pujari जो है वो बाहर चला गया, पहले दुबई गया, फिर पता है कि अफ्रीका चला गया, वहीं से ऑपरेट करता था। तो पुलिस ने यह भी बोला कि आप इससे डरने की ऐसा जरूरत नहीं है, इसका यहां पे कोई गैंग इतना बड़ा नहीं है। लेकिन फिर भी भाई अब gangster का फोन आया है, क्या पता गोली चला दे, मार दे, लोगों को डर तो होती है, तो पैसे तो दिए। अब हम ये देखते हैं अफ्रीका से ये ऑपरेट कर रहा था 1990 से ही, मतलब 1995 के बाद, बाद, बाद से ये बाहर है, अफ्रीका से ऑपरेट कर रहा है। कहां है ये नहीं पता, बहुत सारे केसेस इस पे दर्ज। अब भैया इसको ले कैसे, वापस कैसे लाए? तो पुलिस ने फिर जब बहुत छानबीन की तो ये पता चला ये अफ्रीका में है, या तो बुर्किना फासो में या फिर सेनेगल की कैपिटल डकार में। कहां पे है? बुर्किना फासो। अच्छा, अब इसको मूवीज का बहुत शौक था, तो इसको पता है ना भाई, देखो आप फरार हो तो आप ऐसे तो खुले घूम नहीं सकते, इसकी तस्वीर भी नहीं है। यही एक, एक जो मैंने लगाई है, मैंने क्या लगाया मतलब इंडियन एक्सप्रेस ने छापी है ये एक, ये और एक और, मतलब ज्यादा नहीं है ये, बहुत कम तस्वीरों में है ये। तो ravi pujari, एक तो सबसे बड़ी बात कि ऐसे तो कोई घूमेगा नहीं, वरना तो तुरंत पुलिस पकड़ लेगी। तो ये अपना नाम चेंज करके घूमता था, एंथनी गोंजाल्वेस ऐसा बोला जाता है, इसने अपना नाम रखा था, इसी के नाम पे सब फर्जी डॉक्यूमेंट्स इसने बनवाए थे और वहां पे अफ्रीका में रहता था, सेनेगल में ये, वहां से जब ऑपरेट करता था, उसको रेस्टोरेंट खोलने का बहुत शौक था। तो अब हुआ क्या कि पुलिस ने फिर इसको ढूंढना शुरू किया कि आखिरकार ये गया कहां। बाद में पता चला कि अफ्रीका में बुर्किना फासो गई। अब देखो भाई, सबसे बड़ी दिक्कत ये ये क्रिमिनल्स करते क्या है ना कि ये लोग बाहर चले जाते हैं और ऐसे देश जाते हैं जहां से लाना मुश्किल है। जैसे लंदन से आप देखते होंगे कि सब करप्शन करके लंदन भाग जाते हैं, क्योंकि लंदन से लाने बहुत मुश्किल है। तो ये लोग क्या करते हैं, ये अफ्रीका भाग जाते हैं, वहां से भी लाना बहुत मुश्किल है भाई। उनकी पुलिस जो है जब वो परमिट करेगी, वहां पे जो अथॉरिटीज परमिट करेंगी, तभी तो आप उनको एक्स्ट्राडाइट, आप दूसरे देश से किसी, किसी क्रिमिनल को लेके आ रहे हो। और ये बहुत दिक्कत करता है। ये अबू सलेम के साथ भी यही हुआ था, बड़ी प्रॉब्लम करता है ये। अभी अगर पाकिस्तान हमारा साथ दे दे तो हम दाऊद इब्राहिम को कल ही ले आए, लेकिन वो देता ही नहीं, तो दिक्कत होती है। तो सेनेगल में सबसे बड़ी दिक्कत तो यही थी कि इसको वापस कैसे, पहले तो पकड़े कैसे इसको, इसका नाम पता कुछ मिली नहीं, इसको रेस्टोरेंट खोलने का बहुत शौक था। तो अब दोस्तों क्या हुआ कि एक मैच में ये देखा गया, वहां पे क्लैप करते हुए, तो वहां पे पुलिस की नजर में आया कि शायद ये ravi pujari हो सकता है। फिर दोस्तों बहुत इन्वेस्टिगेशन ही पूरा, यहां पे पुलिस ने कई बार दस्तावेज सौंपे, मतलब पहले तो यही था कि इसको पकड़ें। जब ये पता चला कि ravi pujari ही है ये, देखो इसके पकड़ने की स्टोरी मैं बताता हूं, इसको पकड़ा कैसे गया। एक बार इस सेनेगल में, जनवरी 2019 की बात है, ये सेनेगल में एक सैलून में बैठा हुआ था। अब पुलिस पहले पूरी भारत की जो पुलिस थी, Mumbai Police, वो पूरी कंफर्म हो गई कि ये ravi pujari है, ये ravi pujari है। अब उसके बाद जब कंफर्म हो गया तो सेनेगल की पुलिस को भारत की पुलिस ने कांटेक्ट किया कि भैया हमारा gangster आपके पास है। तो जब देखा तो बोला हाँ बिल्कुल है। अब हमारे ऑफिसर्स गए, लेकिन दोस्तों वही है ना कि देखिए भारत भारत है, हमारे यहां हमारी पुलिस कमाल का काम करेगी, लेकिन भाई दूसरे देश में जाके कैसे करेगी वो, वहां उनकी अथॉरिटी है। तो ऑपरेशन जो है वो सेनेगल की पुलिस ने ही कंडक्ट किया, हमारे ऑफिसर्स थे लेकिन वो पकड़ नहीं हो पाई। खैर तीन बस में भर भर के सेनेगल के पुलिस ऑफिसर्स आए, भारत के ऑफिसर्स भी थे। ravi pujari एक सैलून में बैठा था, उसको लगा कि मेरा कोई क्या कर लेगा, लेकिन चारों तरफ से तुमको पुलिस ने घेर लिया, ravi pujari को पकड़ लिया गया। उसने बताने की कोशिश की कि मैं ravi pujari नहीं हूं, मेरा नाम एंथनी गोंजाल्वेस है, बट वो कुछ हुआ नहीं, वो सब प्रूव हो गया कि ये है तो पुजारी। इसकी बीवी भी थी यहां पे, वो भी भाग गई थी, मतलब एकदम से गायब हो गई थी वो, ठीक है। तो ये सारी चीजें जब देखा तो अब ये पता चला कि यार दिक्कत तो है, काफी प्रॉब्लम है। अब दूसरा सबसे बड़ी दिक्कत, इसको भारत कैसे लाया जाए। एक सेनेगल पे भी इसके ऊपर केस चल रहा था धोखाधड़ी का, उसका इसने बढ़िया फायदा उठाया। सेनेगल पुलिस ये बोल रही थी कि पहले हम अपना केस, हमारे यहां जो इसने कांड किया है पहले तो हम उसको सुलझाएंगे, और वो धोखाधड़ी का केस था, बहुत बड़ा केस नहीं था, उसके बाद फिर हम आपको सौंपेंगे। अब हुआ क्या उसमें, ravi pujari चाह ही नहीं रहा था भाई, वो क्यों भारत आना चाहेगा जहां पे उस पे सौ से ज्यादा केस दर्ज है, ये तो कभी बाहर ही निकल पाएगा।
तो ravi pujari तो यही चाह रहा था कि किसी तरीके से मुझे, मैं अफ्रीका में ही रहूं। भारत पुलिस सारे दस्तावेज सौंप रही है कि भैया ये बहुत बड़ा gangster है, सेनेगल पुलिस ने मानने से इनकार कर दिया। वहां पे फिर मुकदमा चला और उसको जमानत, जमानत मिल गई। सेनेगल में इसको जमानत मिल गई जो केस इसके ऊपर था। शर्त यह थी कि ये सेनेगल छोड़ के कहीं नहीं जाएगा, लेकिन भैया ये तो gangster है, इसके कॉन्टैक्ट्स है पूरे, भाग गया। कहां गया उसके बाद पता ही नहीं। 2019 में पूरे साल पता ही, जनवरी में पकड़ा गया, उसके बाद कहां गया पता ही नहीं। फिर इसको दोस्तों अफ्रीका सेनेगल से ही गिरफ्तार किया गया। वहां पे यह मिला जब पुलिस ने बहुत तगड़े से छानबीन की और उसके बाद वो केस बहुत बड़ा था नहीं सेनेगल में धोखाधड़ी का, फिर भारत ने भी थोड़ा सा प्रेशर बनाया, तब जाके फरवरी में इसको लाया गया। ठीक है, कर्नाटक, मुंबई, गुजरात, केरल, सब जगह सारे स्टेट के केस इस पे रजिस्टर्ड हैं। बहुत घपला किया केरल में भी, मुंबई में तो खैर बहुत ही ज्यादा, केरल में भी, गुजरात में भी। केरल में भी एक पॉलिटिशियन को इसने धमकाया था, अब करोड़ों रुपए मांगे थे, अब पता नहीं वो फिर कहते कि वो मामला सेटल हो गया था बाद में। तो 107 क्राइम ब्रांच और कर्नाटका की क्राइम ब्रांच है, 107 केसेस जो हैं वो रजिस्टर्ड है पुजारी पे। तो इसको फरवरी में लाया गया। तो अब यहां पे आर्ग्यूमेंट हो रहा है कि भैया हमको दे दो। Mumbai police, Mumbai crime branch कह रही है कि आप जो लॉयर हैं उनके कह रहे हैं कि आप हमको दे दो, रिट पिटीशन डाली गई है। लेकिन कर्नाटक पुलिस ये बोल रही है देखो जितने केसेस है पहले हम सुलटाएंगे। देखिए स्टेट में भी यहाँ पे दिक्कत होती है, मैं क्या बताऊं। अब बताइए यहाँ पे राज्य में इतने केसेस, कर्नाटक में इतने केसेस, मुंबई में इतने केसेस, टोटल 100 से ज्यादा केसेस। तो यहाँ पे कर्नाटक पुलिस बोल रही है कि पहले हम जो हमारे यहाँ केसेस है, जो हमारे यहाँ इसने क्राइम किया है, पहले हम वो सुलझाएंगे और जब ये सुलझ जाएगा फिर हम custody आपको दे सकते हैं। सिंपल सी बात है। अब फाइनली custody जो है ये इनको मिल गई। Mumbai Police ने जब लेटर लिखा तो हम ये देखते हैं कि फाइनली इनको custody मिल गई है। बंगलुरु का जो सेशंस कोर्ट है उसने Mumbai Police को यह अलाउ कर दिया कि आप पुजारी को custody, ravi pujari को आप custody ले, में ले सकते हैं। बहुत सारे चार्जेस हैं, देख सकते हैं आप। मर्डर चार्ज है एक पॉलिटिकल लीडर राजू पाटिल का, फिर उसके बाद एक्सटॉर्शन, 19 मेजर केसेस हैं, छोटे मोटे तो बहुत सारे केसेस हैं। तो ravi pujari <laughs> चाह रहे हैं कि भैया कहीं पे भी जाए मुंबई ना जाए, Mumbai Police भैया भगवान ही बचाए, तो वहां तो हम नहीं जाएंगे। तो वो इस custody को डिले करने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। तो जो प्ली डाली है मुंबई क्राइम, क्राइम ब्रांच ने, उसको भी अपोज कर रहे हैं। पुजारी के जो लॉयर हैं दिलराज सिक्वेरा, वो बोल रहे हैं कि भैया देखो कोविड नाइनटीन के केसेस मुंबई में बहुत ज्यादा है, तो इनको कोविड नाइनटीन हो गया तो ये मर भी सकते हैं। लेकिन वही है ना कि पुजारी को यह भी डर है कि अगर मुंबई गए तो बहुत दुश्मन भी तो है ना, देखिए गैंग में भी बहुत दुश्मन होता है, पुलिस फोर्स में भी, तो उनको डर है कि कहीं ऐसा ना हो इनको मार दिया जाए।
गैंग वॉर्स बहुत ज्यादा होता है भाई, जिस जेल में है पता, पता चला जिस जेल में इनको ट्रांसफर किया गया वहीं पे ही गैंग के मेंबर्स हैं, दुश्मन है ना इस, ये जो क्राइम की दुनिया है ना, इसमें दोस्त तो होते नहीं, दुश्मनी होते हैं। और एक बार बेटा दुश्मनी ले ली तो फिर वो दुश्मन चेन स्टार्ट हो जाती है, लाइफ ना बीच में लटकी रहती है, ठीक है, कि कुछ भरोसा नहीं होता कि कब मर जाओगे। तो यही डर ravi pujari को है। इंटेंस गैंग वॉर से मुंबई में बहुत ज्यादा भी पास्ट में तो काफी ज्यादा हुए हैं। तो जो बहुत सारे गैंग्स के मेंबर्स हैं उनको सेपरेट बैरक्स में रखा गया, और ravi pujari तो जाना माना नाम है, तो भैया अगर ये गए तो हो सकता है इनको दिक्कत हो, तो ये इनको डर है। अब ravi pujari का किसी गैंग से एफिलिएशन है, छोटा राजन से था ना, ये मैं आपको बता ही चुका हूं कि कैसे ये राइज हुआ, अभी कहानी इसकी बताई थी। देखिए इसने क्या हुआ था ना कि जब ये दुकान पे काम करता था तो जब लोगों से मिलता था, छोटा राजन के गैंग मेंबर से मिलता था, तो वहां पे एक बाला जाल्टे था, उसके मर्डर की इसने टिप दी थी, वहां से छोटा राजन के गैंग के ये आंखों में आया था, छोटा, छोटा राजन की आंखों में आया था कि हाँ ये बढ़िया काम करता है। उस समय छोटा राजन और दाऊद इब्राहिम साथ में ही काम करते थे। फिर ये आप देख सकते हैं, ये मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं। पुजारी ऐसा नहीं है कि वो जब बाहर भी था, जैसे बैंकॉक में जब गया, इधर उधर पहले दुबई गया, फिर बैंकॉक गया, फिर अफ्रीका, इधर उधर भाग ही रहा था। ऐसी लाइफ आप अगर जिएंगे तो फिर भागना ही पड़ता है आपको जीवन भर। तो इसमें इसके ऊपर अटैक भी हुआ। और फिर दोस्तों इसने हिंदू डॉन, जैसे इसमें हिंदू और मुस्लिम भी चलता है कि चलो ये मुस्लिम डॉन है, ये हिंदू डॉन है, तो उसने भी अपना हिंदू डॉन के नाम पे ये पूरा स्टार्ट किया। अब सवाल यही है कि कब Mumbai Police पुजारी को लेगी, कब Mumbai Police को सौंपेगी कर्नाटक पुलिस। तो वही है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर, क्योंकि अभी ऑर्डर आया तो एक हफ्ते के अंदर अंदर ये काम पूरा होना है। लेकिन वही है कि ये सब कानूनी प्रक्रिया है। तो अभी आप देखेंगे पुजारी लॉयर, पुजारी के जो लॉयर है पूरा जोर लगा देंगे हाई कोर्ट में, सेशन कोर्ट में पूरा जोर लगा देंगे कि इसको रोका जा सके। अब बाकी देखेंगे आगे क्या होता है। फिलहाल ये लेक्चर था ravi pujari पे। मुझे पता है बहुत लोगों को लगा क्या इन पे लेक्चर ले रहे हैं, बट ठीक है, कोई नहीं, इंपॉर्टेंट खबर इंडियन एक्सप्रेस ने छापा है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।